डीईपी नियमों को दिखाया गया ठेंगा, NCW ग्यारह पहुंचा हाईकोर्ट, तीन जुलाई को होगी सुनवाई, उन्नीस अफसरों ने दायर किया याचिका। जी हां साथियों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम बात करने जा रहे हैं NCWA ग्यारह के बारे में। जी हां साथियों, ऑफिसरों ने कोयल कामगारों के NCWA ग्यारह के ऊपर कर दिया है याचिका दायर हाई कोर्ट में। जी हां साथियों, इस पर क्या होने वाला है और उन्होंने क्या याचिका दायर किया है, इस पर हम अभी आगे बात करेंगे। आप हमारे चैनल पर बने रहें, साथ ही साथ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने कमेंट्स भी देना ना भूलें। कोयला कामगारों के ग्यारहवें समझौते NCWA ग्यारह के खिलाफ कार्यकार वर्ग के छत्तीसगढ़ के बिलासपुर हाईकोर्ट में 28 जून को याचिका दायर की और कोर्ट ने इसे 30 जून को पंजीकृत कर लिया। बिलासपुर हाईकोर्ट में याचिका पर 3 जुलाई को सुनवाई होगी। इसी तरह जबलपुर हाईकोर्ट में इस संदर्भ में दायर की गई याचिका पर शनिवार को सुनवाई हुई। अगली सुनवाई के लिए 17 जुलाई की तारीख मुकर्रर की गई है। बताया गया है, दिल्ली, कलकत्ता, इलाहाबाद, नागपुर हाईकोर्ट में याचिकाएं दायर की गई है। बिलासपुर हाईकोर्ट में दायर की गई याचिका कार्यकारी वर्ग के उन्नीस लोगों ने की है। सभी याचिकाकर्ता SECL कार्यरत हैं। याचिका में सचिव हैवी इंडस्ट्री एवं पब्लिक इंटरप्राइज मंत्रालय नई दिल्ली, कोयला मंत्रालय के coal secretary, coal India chairman, CIL निदेशक कार्मिक एवं उद्योग संबंधित SCCL CMD एवं जेबीसीसीआई को पार्टी बनाया गया है। याचिका में उल्लेख किया गया है कि प्रतिवादी coal india लिमिटेड कंपनी के कर्मचारी और वर्तमान में कार्यकारी कैडर में विभिन्न पदों पर कार्यरत हैं। coal india लिमिटेड के कर्मचारियों को अन्य सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम की तरह दो श्रेणी यानी कार्यकारी और गैर कार्यकारी वर्गीकृत किया गया है। बातचीत के माध्यम से वेतन समझौते को अंतिम रूप देने के लिए प्रतिवादी नंबर वन यानी डीपी ने चौबीस ग्यारह दो सत्रह को दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिन्हें कैबिनेट द्वारा विधिवत अनुमोदित किया गया है, जो स्पष्ट रूप से निर्धारित करता है कि श्रमिक के लिए कोई भी वेतन वार्ता और उसे अंतिम रूप देना उक्त अधिसूचना के तहत उल्लिखित शर्तों के अधीन है, जिसमें उक्त नीति खंड नंबर दो के चार और पाँच के तहत यह विशेष रूप से निर्धारित किया गया है कि कामगारों का वेतन इस तरह से तय किया जाना चाहिए कि कार्यकारी अधिकारियों के मौजूदा वेतन से अधिक न हो। याचिका में कहा गया है कि वेतन विसंगति को लेकर निरंतर अनुरोध किया गया, क्योंकि पूर्व से ही वेतन ओवरलैपिंग की स्थिति बनी हुई है। याचिका में जेबीसीसीआई की बैठक का जिक्र करते हुए बताया गया कि इसमें डीपीई की गाइडलाइन को लेकर कोयला मंत्रालय से अनुरोध करने और इसमें छूट की मांग करने की भी चर्चा की गई थी। याचिका में कहा गया कि कई आपत्तियों के बावजूद यह जानते हुए कि वेतन संशोधन का प्रस्ताव डीपीई दिशा निर्देश के विपरीत होगा, जेबीसीसी ग्यारह ने कोयला मंत्रालय के समक्ष सिफारिश करते हुए बीस मई दो हज़ार तेईस को राष्ट्रीय कोयला वेतन समझौता ग्यारह को अंतिम रूप दे दिया गया है। कोयला मंत्रालय ने बाद में अपने पत्र बीस छह दो हज़ार तेईस को भी डीपी गाइडलाइन को संदर्भित किया। इस बीच अभय वेतन और डीपी निर्देश के स्पष्ट रूप से दिखाई देने वाला उल्लंघन के बावजूद कोयला मंत्रालय ने दिनांक बाईस छह दो हज़ार तेईस को अपेक्षित आदेश जारी किया और दिनांक बीस पाँच दो हज़ार तेईस को उक्त समझौता विज्ञापन को अपनी पुष्टि दी है। उक्त स्थिति और तथ्य निर्विवाद होने के कारण जहां NCWA ग्यारह को लागू करने में डीपी दिशा निर्देश दिनांक चौबीस ग्यारह दो हज़ार सत्रह का उल्लंघन किया गया है, याचिकाकर्ताओं ने कोर्ट के समक्ष डीपीई की गाइडलाइन, जेबीसीसीआई बैठक का पूरा ब्यौरा, NCWA ग्यारह का एमओयू, वेतन विवाद कैसे उत्पन्न हो रहा है, आंकड़ों के साथ इसकी जानकारी प्रस्तुत की है। कोल अधिकारियों के दो संगठनों ने भी coal india प्रबंधक को वेतन विवाद को लेकर आंदोलन की चेतावनी दे रखी है। Coal mines officer association of India ने महारत्न कंपनी के बराबर पे स्केल अपग्रेडेशन लागू करने की मांग के साथ सीआईएल प्रबंधक के साथ बैठक की थी और सहमति बना ली थी, लेकिन मामला कोल मंत्रालय में लटक गया है। इसी बीच कोयला कामगारों के ग्यारहवें वेतन समझौते को अंतिम रूप देते हुए इसे लागू कर दिया गया है। सीएमओआईओ ने सीआईएल को पे स्केल के अपग्रेडेशन लागू करने के लिए 15 जुलाई तक अल्टीमेट दिया है। इसके बाद चरणबद्ध आंदोलन छेड़ा जाएगा। इसी तरह coal india लिमिटेड के बाकी मुद्दों की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल साथ बने रहें और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।